अपडेट नहीं किया है तो कैसे आप इसको उन्लाइन कर सकते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर कोई भी वेक्ति अपने HDFC बैंक के सेविंग अकाउंट में अपनी नोमनी की डिटेल्स को गलत एंटर कर देता है तो उसको वो मोडिफाई कैसे कर सकता है और अगर अपनी नोमनी की डिटेल्स को च स्कीन में जाके तो चलिए हम अपनी लैटोप की स्कीन में जाते हैं और वहाँ पर मैं आपको स्टेब बाइ स्टेब बताता हूँ हेलो दोस्तों तो ये देखें मैं अपनी लैटोप की स्कीन पर आ चुगा हूँ और अगर आपने अपने HDFC बैंक के सेविंग अकाउंट में अपनी नोमनी की डिटेल्स को अपडेट करते हैं तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप अपनी नोमनी की डिटे नीचे डिक्सेशन में भी दिया हुआ है तो वहाँ पे जाके आप इसको डिरेक्ट ओपन कर सकते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप यहाँ पे लेफटन साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे नेट बैंकिंग लोगिन का उप्शन आ रहा है नीचे आपको यूजर अगर आप यहाँ पे लेफटन साइड पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेंगे इस ऑप्शन में से आपको यहाँ पे एक अप्शन मिलेगा रिक्वेश्ट का तो इसके उपर आपने क्लिक करना है क्योंकि हम अपने नोमनी की डिटेल्स को चेंज या मोडिफाई करना चाहते हैं तो इसके लिए इसके उपर क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे इस ऑप्शन में से आपको अगर आप पर open हो जाएगा view या update nomination details का और नीचे आपको यहाँ पर लिखा हुआ है please select the required option यहाँ पर आपको कुछ options दिया हुआ है जैसे कि पहला option है यहाँ पर view या update nomination details for saving account and current account और ठीक नीचे आपको दिया हुआ है आपको view या update nomination details for fixed deposits यहाँ पर थाड़ option दिया हुआ है आपको view या update nomination details for requiring deposit my pension fund यानि कि आप जिसमें भी अपने nominee की details को modify करना चाहते हैं चेक करना चाहते हैं वो आप यहाँ से select कर सकते हैं अभी फिलहाल मैं यहाँ पर saving account select करता हूँ और यह already आपका selected रहेगा अगर आप चाह सकते हैं तो फिलहाल मैं यहाँ पर saving account बाला select करता हूँ नीचे आपको continue option मिलेगा आपने यहाँ continue पर click कर देना है तो चलिए मैं इस पर click कर देता हूँ और click करते ही यहाँ पर आपको options open हो जाएंगे यहाँ पर लिखा हुआ है please select which accounts nomination details you want to view या update यहाँ पर आपको नीचे आ आपको view या modify nominee का option मिल जाएगा तो आपने करना है इसके उपर click करना है तो चलिए मैं इसके उपर click कर देता हूँ वहाँ पर click करते ही आपके सामने आपकी nominee की details है यहाँ पर open हो जाए यहाँ पर पूरी details यहाँ पर open हो चुकी है अगर आप इसको थोड़ा सा scroll down कर लेते हैं तो यह देखिए ठीक नीचे आपको right and set पर यहाँ पर modify option मिल रहा है तो आप अगर modify करना चाहते हैं तो यहाँ पर modify पर click करेंगे तो चलिए मैं इसके उपर click कर देता हूँ तो यह देखिए दोसको जैसे मैं इसको उपर click किया तो यहाँ पर जो nomination की detail है वो edit mode के चली गई है अब यहाँ पर पूरी तरीके से मैं कोई correction करना चाहता हूँ या मैं यह पूरा का पूरा change करना चाहता हूँ तो मैं बड़े ही असानी से यहाँ पर कर सकता हूँ तो चली मैं थोड़ी सी changes कर देता हूँ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर nominee name, date of birth, relationship यहाँ पर select नहीं है तो चली मैं यहाँ पर relationship select कर लेता हूँ तो इस तरीके से आप को भी modification करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर पूरा modify करने के बाद या अगर आप अपनी nominee की details को पूरी तरीके से change करना चाहते हैं तो आप इन सारी details को delete करके आप नई details यहाँ पर feel कर सकते हैं और relationship भी यहाँ पर नया फिल कर सकते हैं तो यह सेम प्रोसेस है अपने नॉमिय की डिटेल्स को पुरी तरी के से चेज़ करना या उसको मोडिफाइ करना उसके बाद अगर आप इसको स्क्रोल डाउन करेंगे तो यहाँ पे ठीक नीचे आपको राइट हैंड साइड पर ऑप्शन मिल जाएगा कंटीन स्क्रोल डाउन करें स्क्रोल डाउन करने के बाद फिल से आपको यहाँ पर टर्म एन कंडिशन का आपको एक उप्शन मिलेगा कि आप टर्म एन कंडिशन इसकी जो है अक्सेप्ट कर रहे हैं तो आपने इसकी उपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ठीक उपर आपको यहाँ पे please view the nomination form को option मिलेगा, सबसे पहले आपने इसके उपर क्लिक करना है, इसके उपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, तो आपके सामने एक form open हो जाएगा, इस form को पूरी तरीके से open होने के बाद आप इसको close कर दे, close करने के बाद फिर आपको ठीक नीचे आपको right now side पे confirm को option मिलेगा, तो आपने confirm पर क्लिक कर देना है, तो चलिए मैं इसके उपर क्लिक कर देता हूँ, तो यह देखिए उसको वहाँ पे जैसे ही मैंने confirm पर क्लिक किया, तो यहाँ पे मुझे एक message आ गया है, तो इस तरीके से आप बड़े ही असानी से अपनी नोमनी की डिटेल्स को मुडिफाइ कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं, हेलो दुस्तों तो देखा आपने कितना simple और कितना easy था, अगर किसी वेक्ति ने अपने HDFC बैंक के saving account में अपनी नोमनी की डिटेल्स को गल्ट एंटर कर दिया है, तो उसको modify करना और उसको change करना, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को like करिए, और अपने फेंकेशा शेयर करिए, और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूले, धन्यवाद दोस्तों, जैहीं!